नमस्ते यूट्यूब फैमिली, आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं आप सब लोग बहुत ही खुश होंगे। आज मैंने Chilli Mushroom Paneer बनाई है, काफ़ी अच्छी डिश है, सबने बहुत ही पसंद से खाई। 10 मिनट में ना बनने वाली डिश मैं आपको आज शेयर करने वाली हूँ, तो प्लीज़ एक बार ज़रूर इसे ट्राई करिएगा। इसको बनाने के लिए ना हमें ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स की भी ज़रूरत नहीं है, अगर 2-3 इंग्रेडिएंट्स भी हो ना तो ये काफ़ी अच्छी टेस्ट बन के आती है। तो इसके लिए हमें 2 प्याज, 2 टमाटर और 1 शिमला मिर्च मैंने लिया है। और मैंने प्याज को ना इस तरह से चार टुकड़ा करके ना इसके बड़े-बड़े ये जो पीसेस हैं ना उसको अलग कर लिए हैं, और ये जो छोटे वाले हैं इसको हम अलग कर लिए हैं, इसको हम किसी और सब्ज़ी में यूज़ कर लेंगे। और इसी तरह मैंने ये जो शिमला मिर्च है कैप्सिकम, इसे भी मैंने बड़े-बड़े पीसेस में काट ली। ऐसा नहीं कि हमें एकदम इक्वल काटना है, बस इस तरह से काट लेनी है। और यहाँ मैंने टमाटर यूज़ किया है, आप चाहो ना तो यहाँ पे जो शिमला मिर्च जो रेड वाली आती है ना, आप उसे यूज़ करिए, या जो अगर पीली वाली मिल जाए तो भी बहुत अच्छी है। मेरे पास नहीं थी और ना ही मैं जहाँ रहती वहाँ पे अवेलेबल था, तो मैंने ये टमाटर को ही सोचा कि इसका बीज निकाल लेंगे और इसको डाल लेंगे, इसे भी काफ़ी अच्छी टेस्ट आएगी, ऐसा कुछ नहीं है। और बस हम यहाँ पे बस डेढ़ ही टमाटर डालेंगे, हमें लगा कि 2 ज़्यादा हो जाएगा तो मैंने इसका ना हाफ बचा लिया। इसमें हम बस डेढ़ ही टमाटर डालेंगे। अब चलिए हम इस पनीर को भी ना बड़े बड़े पीसेस में काट लेते हैं। और अब बारी है मशरूम, देखिए मशरूम को भी हम इस तरह से दो दो टुकड़ा में कर लेंगे। हम यहाँ पे तो ये मशरूम हम कल ही बनाने वाले थे, तो बस कुछ गेस्ट लोग आ गए घर पे तो मैं बना नहीं पाई, उसके कारण थोड़ा थोड़ा काले हो गए हैं, लेकिन ज़्यादा भी नहीं है, ठीक है। तो मैंने इसको साफ़ सुथरा कर लिया। अब हम ना इसको एक बड़े से बर्तन में डालेंगे और इसको और मैरिनेट करेंगे। अब इस मशरूम को ना बड़े से बर्तन में हम डाल लेंगे। अब हम इसमें ना 2 से 3 चम्मच कॉर्नफ्लोर डालेंगे और 2-3 चम्मच हम इसमें चावल के आटे डालेंगे। पहले मैंने सोचा ऐसे डाल लेती हूँ, लेकिन इसे इतने से तो होना नहीं है, फिर मैंने स्पून यूज़ किया है। आप यहाँ पे ना दो से पहले 1 से 1.5 चम्मच डालिएगा और इसे ऐसे कर लेंगे ताकि इसमें सारे में चला जाए, इससे आपको अंदाज़ा आ जाएगा, क्योंकि जो मशरूम है ना उसमें पानी बहुत ज़्यादा होता है, तो हम जितना भी आटा डालेंगे ना उसमें सूखते जाएगा, तो उस हिसाब से हमें कम ज़्यादा करके बस हमें ये ध्यान रखना है कि ये जो मशरूम है और जो पनीर है ना उसमें आटे का ना अच्छे से कोटेशन बन जाए। अब मैंने शुरू में तो उसको कर के उसमें बहुत ज़्यादा पानी होता है, और इसमें भी मैं मैं डालूँगी, देखती हूँ कि कितना मुझे चाहिए। 1 चम्मच तो मैं इसमें डालूँगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे चावल के आटे तो मैंने डाल दिए हैं। हमें बस ऐसे घुमा घुमा के ना इसे मिला लेना है। देखिए काफ़ी अच्छे से सब में मिल गया है। हल्दी और ना हम ये पाव भाजी मसाला इसमें डालेंगे, इससे इसकी फ्लेवर काफ़ी अच्छी आएगी और बहुत टेस्टी बनेगी। करीब मैंने इसमें ना 1 चम्मच डाली है पाव भाजी मसाला। आप इसे अच्छे से मिला लेंगे और।
यहाँ हम एक चम्मच या डेढ़ चम्मच जैसा अंदाजे से हम नमक डाल लेंगे। और हम जैसे नमक डालेंगे ना, इसमें से और पानी निकलना शुरू हो जाएगी। जो हमारा मशरूम है ना, उसमें से पानी निकल निकलना शुरू हो जाएगा। तो हमें ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं है इस तरह कोटेशन के लिए, लेकिन थोड़ा सा मिल जाए ना सब में मसाला नमक सब मिल जाए, इसके लिए मैंने यहाँ पे थोड़ा सा पानी डाला है। और जो मैंने थोड़ा सा गीला लग रहा था तो मैंने और इसमें थोड़ा सा कॉर्नफ्लोर डाल लिया है। देखिए काफ़ी अच्छे से हो गई है।
कढ़ाई में ना आप जो रिफाइंड खाते हो या सरसों तेल आप डाल के उसको ना बहुत ज़्यादा गर्म करना है तेल को, और हमें गरम तेल में ही डालना है। इसको आप लो फ्लेम नहीं करिएगा, इसको मीडियम टू हाई ही रखिएगा, क्योंकि इसमें जो मशरूम है ना उसमें पानी निकलता है, तो एकदम से आपको ना इसको गरम में ही तलना है। बस यहाँ पे एक छोटी सी चीज़ें हैं जो ध्यान में रखनी है कि हमें ठंडी तेल में नहीं डालनी है, बहुत ही गर्म हो तभी डालना है। देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी क्रिस्पी बनी है। आप इसे सॉस के साथ, चटनी के साथ ना स्नैक्स में भी ऐसे खिला सकते हैं, बच्चे भी बहुत पसंद से खाते हैं।
बस मेरे देखिए दो बार तो मैंने तल लिया, लास्ट थोड़ा सा बचा है। जो लास्ट वाला बचा है ना, इसमें थोड़ा सा पानी छूट गया है इसका नमक डालने से, थोड़ा गीली गीली सी हो गई है। इसको थोड़ा और फ्राई करने में टाइम लगेगा, और लेकिन देखिए काफ़ी अच्छी हो गई है फ्राई। और थोड़ा टाइम लगा लेकिन सारी निकल गई देखिए फ्राई होके। काफ़ी अच्छे से इसको देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है ना। अगर कोई गेस्ट आ जाए ना आपके घर में तो आप झट से इसको काट के पीसेस और मैरिनेट करके रख दीजिए और दो तीन मिनट में इसको तल के खिलाइए। बहुत ही टेस्टी स्नैक्स दस मिनट में ये बन के तैयार हो जाएगी। आप एक बार ज़रूर कोशिश करिएगा। आ, फिर ना एक दूसरा सा हम पैन ले लेंगे और उसमें दो चम्मच गरम तेल ले लेंगे। जो मैंने कढ़ाई में गरम तेल रखी थी ना, मैंने वही यूज़ की है, लेकिन इसे काफ़ी हीट में इसको गर्म करना है और बहुत ही तेज़ आंच पे ही, तेज़ फ्लेम पे ही ना इसे हमें भुनना है। बस हो गई हमारी, बस दो तीन मिनट ही इसको भुनना है। इसको डार्क कलर चेंज नहीं हो, बस ध्यान रखना है। अब इसमें मैंने आधा चम्मच विनेगर और एक चम्मच मैंने यहाँ पे टोमेटो चिली सॉस डाला है और इसमें थोड़ा सा और मैं चिली डाल रही हूँ। आप अगर खाते हो तो डालिएगा तीखा। इसे हमें ज़्यादा भुनना नहीं है, बस हो गया। फिर दो तीन कलियाँ ना लहसुन की डाल रही हूँ कूट के। हम इसी मसाला में जो बचा है ना इसमें ही मिला लूँगी और इसमें पानी डाल के ना मैं इसको घोल को डालूँगी। अब मैं यहाँ पे ना टोमेटो सॉस डाल रही हूँ, दो तीन चम्मच, जितना आपको ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से आप डाल लीजिएगा।
अगर आप पराठे से खाना चाहते हैं ना तो इसमें थोड़ा सा और इसी घोल में ना दो तीन चम्मच आप कॉर्नफ्लोर और थोड़ा सा और सॉस डाल के ना अच्छी एक ग्रेवी बना सकते हैं और काफ़ी अच्छी पराठे से तो काफ़ी अच्छी लगती है। आप इसे नूडल्स के साथ भी खा सकते हैं, काफ़ी अच्छी इसकी कॉम्बिनेशन नूडल्स के साथ भी बनती है। देखिए कितनी अच्छी दिख रही है ना। अब जो हमने ये फ्राई किया है ना इसे हम यहाँ डाल लेंगे।
देखिए कितनी अच्छी क्रिस्पी क्रिस्पी दिख रही है ना। इसे हम जितना गरम गरम खाएंगे ना उतना ही इसकी टेस्ट बहुत ही अच्छी आने वाली है। तो जब भी खाना हो ना तभी हम इसको सॉस में डालेंगे और तुरंत इसे हम सर्व कर देंगे। काफ़ी अच्छी दिख रही है ना। अब मैं यहाँ पे धनिया पत्ता डाल रही हूँ। अगर आपके पास गार्लिक जो ग्रीन वाली आती है ना पत्ता, उसको बारीक बारीक करके डालिएगा, उससे भी कच-, बहुत ही अच्छी फ्लेवर आती है। देखिए कितनी बढ़िया दिख रही है ना। ये एक हटके ये डिश है क्योंकि ये दोनों का कॉम्बिनेशन से ना इसका फ्लेवर और इसका टेस्ट काफ़ी हटके आया है। तो प्लीज़ एक बार प्लीज़ इसे ट्राई करिएगा और प्लीज़ बताइएगा कि आपको ये डिश कैसी लगी। अगर पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से लाइक करिएगा और प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, क्योंकि आपका मोटिवेशन ही मुझे और ऐसी वीडियो आगे बनाने के लिए प्रेरित करेगा। So please subscribe my channel and please stay connected. Thank you so much for watching my video. Bye bye.